नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल और ये है iQOO Z6। दोस्तों, अगर आप Z6 series का कोई भी फोन यूज करते हो तो हम देखने वाले कि आप किस तरीके से अपने फोन में मल्टी विंडो का यूज कर सकते हो। मल्टी विंडो आप दो तरीके से अपने फोन में यूज कर सकते हो। एक तो आप किसी भी ऐप को स्प्लिट व्यू में ओपन कर सकते हो या फिर आप किसी भी ऐप को पॉपअप विंडो में, मतलब कि स्मॉल विंडो में ओपन कर सकते हो। तो सबसे पहले हम देखेंगे आपको किस तरीके से स्प्लिट व्यू का यूज करना है। आप दो ऐप्स को एक साथ ओपन कर सकते हो ऊपर नीचे। तो Split Screen को ओपन करने के हैं तीन तरीके। सबसे पहला तरीका है, जैसे मान लो आपको अगर किसी ऐप को ओपन करना है स्प्लिट व्यू में, तो आपको जाना है रिसेंट ऐप्स में और आपको जो ऐप का नाम लिखा होता है उस पर टैप करना है और आपको मिलेगा Split Screen का ऑप्शन, आपको उस पर टैप करना है। इसके बाद फिर नीचे आपको कौन सा ऐप ओपन करना है, आप इसमें से किसी को ओपन कर सकते हो या फिर आपको सारे ऐप्स को देखना हुआ तो नीचे से स्वाइप अप करना है और आपने जो भी ऐप्स डाउनलोड किया आपको सभी ऐप्स यहाँ पे शो करेंगे। आपको जिस ऐप को ओपन करना है नीचे आपको उस ऐप पे टैप करना है। जैसे मैंने यहाँ पे प्ले स्टोर और व्हाट्सएप को ओपन किया है, आप देख सकते हो। आप इनकी साइज भी चेंज कर सकते हो। बीच में आपको यहाँ पे ड्रैग करना है इस तरीके से आप साइज चेंज कर सकते हो। ये था पहला तरीका। दूसरा तरीका है, आपको किसी भी ऐप को ओपन करके थ्री फिंगर से स्वाइप अप करना है इस तरीके से। तो आप देखोगे यहाँ पे स्प्लिट व्यू में ओपन हो चुका है। फिर आपको वापस स्वाइप अप करना है और आपको जिस ऐप को ओपन करना है आपको उस ऐप पे टैप करना है। अगर आपको इसे क्लोज करना है तो इस बटन को नीचे की ओर ड्रैग कीजिए। इस तरीके से आप स्प्लिट व्यू को क्लोज कर सकते हो। जो तीसरा तरीका है, आपको किसी भी ऐप को ओपन करना है जिसमें आपको स्प्लिट व्यू का यूज करना है। उसके बाद आपको क्विक पैनल को एक्सेस करना है। आपको मिलेगा यहाँ पे Split Screen का ऑप्शन, ये रहा Split Screen, आपको इस पर टैप करना है और इसके बाद आपने जो भी ऐप ओपन किया था वो स्प्लिट व्यू में ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको जो ऐप ओपन करना है स्प्लिट व्यू में आप उस पर टैप कीजिए। यहाँ पे आप देख पा रहे हो, ये था तीसरा तरीका। अगर मान लो इस बार आपको ऊपर वाला ऐप क्लोज करना है, नीचे वाला ऐप आपको रखना है, तो इस बटन को ड्रैग कीजिए ऊपर की तरफ, तो व्हाट्सएप रहेगा और जो ऊपर वाला ऐप होगा वो क्लोज हो जाएगा। जब भी आप किसी भी ऐप को स्प्लिट व्यू में ओपन करते हो तो आपको मिलते हैं कुछ ऑप्शंस। जैसे कि आप देखोगे, अगर मान लो मैंने यहाँ पे ओपन किया एल्बम और व्हाट्सएप, ठीक है। अब आपको बीच में एक ब्लैक डॉट दिखाई देगा बड़ा वाला, उस पर टैप कीजिए। आपको मिलेंगे चार ऑप्शंस। जो पहला ऑप्शन है वो है स्विच करने का, मतलब कि अब व्हाट्सएप ऊपर है और एल्बम नीचे है, लेकिन अगर आप चाहो तो एल्बम को ऊपर और व्हाट्सएप को नीचे कर सकते हो। टैप कीजिए, आप देख सकते हो इस तरीके से जो पोजीशन है ऐप की उन्हें आप स्विच कर सकते हो इस तरीके से। दूसरा जो ऑप्शन है वो है पेयर को सेव करने का, मतलब कि मान लो आप most of the time WhatsApp और एल्बम एक साथ यूज करते हो तो आप प्लस के साइन पर टैप करके इनकी जो जोड़ी है, जो पेयर है, उन्हें सेव करके रख सकते हो। तो आपको इस पर टैप करना है।
इनकी जो जोड़ी है सेव हो चुकी है, आपको करना है ऐड ऑटोमेटिकली। फिर आप जैसे जाओगे होम पेज पे, इसे क्लोज कीजिए तो होम पेज पे आपको मिलेगी ये जोड़ी, आप देख पा रहे हो व्हाट्सएप और एल्बम। आपको इस पर टैप करना है। जैसे आप इस पर टैप करोगे हमेशा व्हाट्सएप और एल्बम स्प्लिट व्यू में ही ओपन होंगे, जैसे आपने ओपन किया था, आप देख सकते हो इस तरीके से ऑटोमेटिकली। अगला जो ऑप्शन है वो है ऑल ऐप्स को देखने का। मतलब मान लो आपको एल्बम के प्लेस पे अब कोई दूसरा ऐप ओपन करना है नीचे, तो इस पर टैप कीजिए और स्वाइप अप कीजिए और फिर आप यहाँ से नीचे में कोई दूसरा ऐप ओपन कर सकते हो इस तरीके से, ठीक है। फिर जो आखिरी जो ऑप्शन है वो है क्लोज करने का। इस पर अगर आप टैप करोगे तो जो नीचे वाला ऐप होगा वो क्लोज हो जाएगा इस तरीके से। लेकिन अगर आप ऊपर में हो तो अगर आप टैप करोगे ऊपर में तो ऊपर वाला क्लोज होगा। अगर आप नीचे हो, मतलब जो विंडो आपकी जो एक्टिव होती है, तब आपको टैप करना है। अगर ये जो ऑप्शन से नीचे शो कर रहे हैं, मतलब कि नीचे वाला ऐप क्लोज होगा। अगर ये ऑप्शन ऊपर शो कर रहे हैं, मतलब कि ऊपर वाला जो ऐप होगा वो क्लोज होगा इस तरीके से। लेकिन दोस्तों ऐसे कई सारे ऐप्स होते हैं जो स्प्लिट व्यू सपोर्ट नहीं करते, मतलब कि आप सभी ऐप्स को Split Screen में ओपन नहीं कर सकते। जैसे कि आप देख पा रहे हो ये है सेटिंग्स, इसमें आपको स्प्लिट व्यू का ऑप्शन नहीं मिलेगा। ये है स्नैपचैट, इसमें भी आपको स्प्लिट व्यू का ऑप्शन नहीं मिलेगा। और ये है इंस्टाग्राम, इसमें भी आपको स्प्लिट व्यू का ऑप्शन नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आप चाहते हो जो भी ऐप्स स्प्लिट व्यू सपोर्ट नहीं करते वो भी आप स्प्लिट व्यू सपोर्ट करें, तो आप ऐसा भी कर सकते हो। उसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, अबाउट फोन में सॉफ्टवेयर इंफॉर्मेशन पे टैप करना है। बिल्ड नंबर पे आपको लगातार सेवन टाइम टैप करना है, one two three four five six seven. फिर इसके बाद आपका पिन एंटर कीजिए। बैक आइए सेटिंग्स में, लास्ट में आपको मिलेगा सिस्टम में डेवलपर ऑप्शंस का ये ऑप्शन, इस पे टैप कीजिए। नीचे आइए और आपको इन तीन ऑप्शंस को ऑन करना है। तो वो है force activities to be resizable, इसे ऑन कीजिए। इसके बाद इनेबल फ्रीफॉर्म विंडोज, इसे भी ऑन कीजिए। और enable non resizable in multi window, इसे भी ऑन कीजिए। इसके बाद आप देखोगे सेटिंग्स में पहले ये वाला ऑप्शन शो नहीं करता था, लेकिन अब यहाँ पे शो कर रहा है Split Screen का। इसके अलावा इंस्टाग्राम में भी शो कर रहा है स्प्लिट व्यू, ये रहा, और स्नैपचैट में भी शो कर रहा है स्प्लिट व्यू। लेकिन ये डायरेक्टली यहाँ से ओपन होगा नहीं, तो आपको ऊपर में किसी दूसरे ऐप को ओपन करना पड़ेगा पहले तो स्प्लिट व्यू में। उसके बाद फिर नीचे आप जो ऐप सपोर्ट नहीं करते आप उन ऐप्स को ओपन कर सकते हो, जैसे कि इंस्टाग्राम। तो आप देख पा रहे हो मैं प्ले स्टोर और इंस्टाग्राम को दोनों को एक साथ यूज कर पा रहा हूँ। इसके अलावा इसके प्लेस पे अगर मुझे ओपन करना है सेटिंग्स को, तो अब मैं सेटिंग्स को भी यूज कर पा रहा हूँ। आप देख सकते हो इस तरीके से जो ऐप्स सपोर्ट नहीं करते पहले Split Screen, अब वो भी सपोर्ट करने लगे हैं। अब बात करते हैं मैसेज स्प्लिट की, तो आपको जाना है सेटिंग्स में, शॉर्टकट्स एंड एक्सेसिबिलिटी में।
स्मार्ट स्प्लिट में इनेबल स्क्रीन स्प्लिट में आपको जो ये ऑप्शन है मैसेज स्क्रीन स्प्लिट, इसे ऑन करना है और आपको मिलेंगे यहाँ पे चार ऐप्स जैसे व्हाट्सएप, ट्विटर, फेसबुक, मैसेज। मतलब कि मान लो आप किसी ऐप को फुल स्क्रीन में यूज कर रहे हो जैसे कि वीडियो प्लेयर या यूट्यूब, और ऐसे में अगर आपको उन चारों ऐप्स में से किसी भी एक की नोटिफिकेशन आती है तो आप उस ऐप को डायरेक्टली स्प्लिट व्यू में ओपन कर सकते हो। जैसे कि मान लो मैंने यहाँ पे यूट्यूब ओपन किया है, ठीक है, तो मान लो अगर मुझे ऐसे में कोई मैसेज आता है, फिर चाहे मैसेज फेसबुक, ट्विटर या फिर व्हाट्सएप में से आता हो, तो यहाँ पे आपको मिलेगा मैसेज का ये आइकन, आप देख पा रहे हो, आपको इस पर टैप करना है। जैसे आप टैप करोगे डायरेक्टली जो मैसेज ऐप होगा आप देख पा रहे हो Split Screen में ओपन हो जाएगा। और आप यही सेट टैप करोगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा फ्लोटिंग कीबोर्ड, आप इसकी साइज भी चेंज कर सकते हो और फिर आप टाइप कर सकते हो यहाँ से और मैसेज को सेंड भी कर सकते हो। इसके अलावा आप जो साइज है ये वाली साइज इसे भी चेंज कर सकते हो, आपको कितना, कौन सा ऐप कितना बड़ा रखना है इस तरीके से। और आपको अगर इसे क्लोज करना हुआ तो क्लोज तो कर ही सकते हो, लेकिन आप जो सारे ऑप्शन है जो आपको मिलते हैं स्प्लिट व्यू में आप उसका भी यूज कर सकते हो। और अगर आपको इसे क्लोज करना है मैसेज ऐप को तो फिर आपको करना है क्लोज पे टैप और ये जो ऐप होगा क्लोज हो जाएगा। इस तरीके से आप जो मैसेज स्प्लिट का ऑप्शन है उसका भी यूज कर सकते हो इस तरीके से। तो अब देखते हैं कि आप किस तरीके से अपने फोन में स्मॉल विंडो मतलब कि पॉपअप विंडो का यूज कर सकते हो। आपके फोन में जो भी मैसेजिंग ऐप्स है आप उन्हें पॉपअप विंडो में ओपन कर सकते हो। तो मान लो मुझे अब ओपन करना है स्मॉल विंडो में व्हाट्सएप को, तो मैं व्हाट्सएप को ओपन करूंगा स्मॉल विंडो में, टैप करूंगा नाम पे और ये रहा स्मॉल विंडो। तो इस तरीके से आप पॉपअप विंडो को ओपन कर सकते हो। आप ऊपर में यहाँ पे ड्रैग करके इसे जहां पे चाहे वहां पे मूव कर सकते हो। इस तरीके से आप इसकी साइज भी चेंज कर सकते हो। नीचे से आप ड्रैग कीजिए इस तरीके से इसकी साइज चेंज हो जाती है, मैक्सिमम इतनी होगी और मिनिमम इतनी होगी। यहाँ पे आपको मिलेंगे तीन ऑप्शंस, आप देख पा रहे हो। सबसे पहला जो है मिनिमाइज करने का, टैप करोगे तो जो ऐप होगा मिनिमाइज हो जाएगा कॉर्नर में, टैप कीजिए वापस ओपन हो जाएगा। अगर आपको इसे फुल स्क्रीन में ओपन करना है तो ये है दूसरा आइकन, टैप कीजिए, जो ऐप होगा फुल स्क्रीन में ओपन हो जाएगा। इस ऐप को यूज करते करते आपको अगर यूट्यूब देखना हुआ या किसी दूसरे ऐप को यूज करना हुआ तो आप वो भी कर सकते हो। तो आप देखोगे अब आप यूट्यूब भी यूज कर रहे हो और जो ये ऐप है वो भी यूज कर पा रहे हो। तो आप इस तरीके से पॉपअप विंडो का भी यूज कर सकते हो।
पैनल में तो वो कर सकता है आसानी से, आप देख सकते हो। लेकिन अगर आप चाहते हो आपका फोन लॉक होगा और ऐसे में।
दोस्तों ये था इस वीडियो में। अगर आपका कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो। आप मुझे Instagram पे या फिर ट्विटर पे भी मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।